नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज का डिजिटल प्लेटफॉर्म और मैं हूं आपके साथ गुलिस्ता। किसी भी बीमारी के होने से पहले हमें कुछ संकेत जरूर मिलते हैं। अगर हम इस पर ध्यान दें तो किसी भी बीमारी को शुरुआत में ही पकड़ा जा सकता है और उसका इलाज भी वक्त रहते किया जा सकता है। ठीक इसी तरीके से सोरियाटिक गठिया भी एक ऐसी ही बीमारी है जिसमें आपके पैरों के अंगूठे अजीब ढंग से मुड़ने लगते हैं। अगर आप इस संकेत को ठीक तरीके से भांप ले तो इस गंभीर समस्या से निजात पाया जा सकता है। तो आइए हम आपको बताते हैं सेरियो, सेरियाटिक गठिए के बारे में और इसके कुछ सामान्य लक्षणों के बारे में भी। तो क्या होता है सोरियाटिक गठिया? सोरियाटिक गठिया एक पुरानी ऑटो इम्यून या सूजन संबंधी बीमारी है जिसमें शरीर पर लाल चकत्ते या पपड़ीदार धब्बे दिखाई देने लगते हैं। इस स्थिति में जोड़ों में दर्द, हाथ पैर मोड़ने में समस्या और सूजन जैसी गंभीर स्थिति भी हो सकती है। आमतौर पर सोरियाटिक गठिया में पैरों की उंगलियां और पैरों के अंगूठे अजीब ढंग से मुड़ने लगते हैं। खासकर ये स्थिति 30 से 50 साल के व्यक्तियों में देखी जाती है, लेकिन कुछ गंभीर स्थितियों में ये बचपन में भी शुरू हो जाता है। अब सोरियाटिक गठिया के सामान्य लक्षण क्या है? तो सोरियाटिक गठिया के कुछ सामान्य लक्षण इस प्रकार के हैं कि सबसे पहले लंबे वक्त तक थकान बने रहना, फिर उंगलियों या पैरों के अंगूठे में सूजन आना, एक या ज्यादा जोड़ों में अकड़न, दर्द या सूजन होना, सुबह के वक्त ज्यादा थकान महसूस होना, नाखूनों में लाल धब्बे या नीला धब्बा होना, आंखों में लालिमा होना। अब बात करते हैं क्यों होता है सोरियाटिक गठिया। तो एक्सपर्ट्स के मुताबिक सोरियाटिक गठिया अनुवांशिक, फैमिली हिस्ट्री या फिर पर्यावरणीय वजहों से, जैसे कि मौसम में बार-बार असामान्य बदलाव की वजह से हो सकता है। इससे बचने के लिए नियमित एक्सरसाइज, हेल्दी वेट मेंटेनेंस रखना और धूम्रपान से बचना और सप्लीमेंट दवाइयों का सेवन कम करने जैसी चीजों को आप अपनी रूटीन लाइफ में शामिल कर सकते हैं और कोई भी लक्षण दिखने पर तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। फिलहाल के लिए इतना ही। जुड़े रहिए इंडिया न्यूज के डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ। मुझे दीजिए इजाजत। धन्यवाद।